नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Class 10 Hindi की और डिटेल में डिस्कस करेंगे Class 10 Hindi के सेकंड टर्म के एग्जाम के Sample Question Paper को। साथ ही साथ हम समझेंगे आपके एग्जाम के पैटर्न को, आपके एग्जाम के Blue Print को, आपके एग्जाम की आउटलाइन को कि क्या आने वाला है, कहाँ से पूछे जाएंगे क्वेश्चंस, किस टाइप के क्वेश्चंस रहने वाले हैं, कहाँ पर हमें इंटरनल चॉइसेस मिलने वाली हैं, वो सारी चीज़ें भी हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ हम समझेंगे टाइम मैनेजमेंट को, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, स्पेशली वो स्टूडेंट्स जो 80% और अबोव जाना चाहते हैं तो उनके लिए एक एक मिनट इंपॉर्टेंट होता है। तो टाइम मैनेजमेंट में भी हम बात करेंगे कि आपको पहले आधे घंटे में क्या करना है, पहले एक घंटे में आपका कितना पार्ट एग्जाम का हो जाना चाहिए, लास्ट आधे घंटे में, लास्ट तो हमारे 30 मिनट्स रहेंगे तो वहाँ पर हमें किस टॉपिक के ऊपर फोकस करना है, वो सारी चीज़ें भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। Let's begin, चलिए शुरुआत करते हैं। तो ये आपका Sample Question Paper है, सेकंड टर्म का Sample Question Paper है, हिंदी ए का है जिसका सब्जेक्ट कोड 002 है। टाइम आपका 2 घंटे ही रहेगा जैसा कि बाकी एग्जाम में रहा है और मैक्सिमम मार्क्स आपके 40 रहेंगे। सबसे पहले हम जनरल इंस्ट्रक्शंस यानी कि यहाँ पे सामान्य निर्देश दिए गए उनको हम देख लेते हैं। सेम एज इट इज़ आपको एग्जाम में मिलने वाले हैं। तो आपका जो क्वेश्चन पेपर रहेगा इसमें दो पार्ट रहेंगे, पार्ट क और पार्ट ख, खंड क और खंड ख रहेंगे। सभी क्वेश्चंस आपके कंपलसरी रहेंगे, यानी कि यहाँ पे इंटरनल चॉइसेस मिलेगी, लेकिन वैसे आप किसी क्वेश्चन को स्किप नहीं कर सकते। यथासंभव मतलब जहां तक हो सके सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको सीरियल वाइज देने हैं, हालांकि मैंडेटरी बिल्कुल नहीं होता। ओके, किसी भी सब्जेक्ट में मैंडेटरी नहीं है, कोशिश कीजिए अगर आप कर सकते हो तो आप सीरियल वाइज कीजिए, अदरवाइज आपने जैसे फर्स्ट क्वेश्चन किया उसके बाद आपको लगता है कि सेकंड ठीक से नहीं आ रहा, आपको लगता है कि इसको ठीक से नहीं कर पाएंगे तो एंड में देखेंगे तो आप थर्ड कर सकते हो। उसके बाद आपको अगर मन करता है कि सेवन्थ करना, आप सेवन्थ कर सकते हो, ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है, क्लियर। लेकिन अगर आप कर सकते हो तो आप सीक्वेंस के अकॉर्डिंग चलोगे। उसके बाद लेखन कार्य में स्वच्छता का विशेष ध्यान रखा जाए तो हिंदी में तो बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि हैंडराइटिंग ठीक हो, साफ हो, कटिंग्स को हमें अवॉइड करना, बहुत ज़्यादा कटिंग्स वगैरह नहीं करनी, क्योंकि अगर हम कटिंग करते हैं तो कहीं ना कहीं जैसे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं तो वहाँ पे हमारे मार्क्स है वो डिडक्ट हो जाते हैं, पूरे मार्क्स नहीं मिल पाते। पार्ट जो ए रहेगा, खंड क रहेगा, उसमें टोटल 3 क्वेश्चंस रहेंगे, 3 प्रश्न रहेंगे और जो भी वहाँ पर हमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए उसके अकॉर्डिंग हमें उनके सब पार्ट्स को करना है। ओके, उसके बाद जो खंड ख रहेगा उसमें मेन 4 क्वेश्चन रहेंगे और वहाँ पर भी हमें कुछ विकल्प दिए गए हैं, ओके, चॉइसेस दिए गए, तो जो भी हमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर देने हैं। तो यहाँ से तो हमें काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो क्लियर नहीं हुई कि ये जो थर्ड, अ, 3 क्वेश्चंस रहेंगे, ये जो 4 क्वेश्चन रहेंगे वो किस टाइप के रहेंगे, कितनी इंटरनल चॉइसेस हमें मिलने वाली है। तो चलिए एक एक करके इन सभी को देखते हैं। सबसे पहले जो आपका पार्ट क है यानी कि आपका खंड क है, इसमें रहेगा आपकी पाठ्य पुस्तक और पूरक पाठ्य पुस्तक है, उनसे रिलेटेड रहेगा, यानी कि आपका लिटरेचर से रिलेटेड ये पार्ट है और ये आपका ट्वेंटी Marks का रहेगा। क्लियर? तो इसमें फर्स्ट हमारा क्वेश्चन दिया गया कि निम्नलिखित प्रश्नों के आंसर हैं हमें पच्चीस से तीस शब्दों में देने हैं। क्लियर? तो ऐसे काउंट करने की जरूरत नहीं है कि 25 टू 30 वर्ड्स अगर आप उस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे तो ऑटोमेटिक आप वहां तक पहुंच जाओगे। टोटल हमें फोर क्वेश्चन यहाँ से करने हैं और ये टू मार्कर क्वेश्चन रहेंगे, तो टोटल ये रहेगा आपका फर्स्ट क्वेश्चन एट Marks का। क्लियर? तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट हमें क्वेश्चन दिया गया कि फादर कामिल बुल्के संकल्प से सन्यासी थे, मन से नहीं। लेखक के इस कथन के आधार पर सिद्ध कीजिए कि फादर का जीवन परंपरागत सन्यासियों से किस प्रकार अलग था। तो जो परंपरागत सन्यासी होते हैं वो आमतौर पे सन्यास लेने के बाद जंगल में या पहाड़ी इलाके में चले जाते हैं, तपस्या में लीन हो जाते हैं। जबकि फादर कामिल बुल्के थे वो समाज के बीच में रहे थे। गरीब जो तबका है, जो निर्धन लोग थे, जो ज़रूरतमंद थे, उनकी वो सहायता करते थे। इसके साथ साथ वो अध्ययन से भी जुड़े रहे थे, ताउम्र वो अध्ययन करते रहे थे, वो साहित्य से जुड़े रहे थे, वो हिंदी भाषा के विकास से जुड़े रहे थे और जिनसे भी वो मिलते थे एक अपनेपन का रिश्ता जोड़ लेते थे और उस रिश्ते को निभाते भी थे। जबकि सन्यासी क्या होते थे, पहले अगर हम परंपरागत सन्यासियों की बात करें तो वन क्षेत्र में या फिर जंगलों में, पर्वतों में चले जाते थे और किसी से ज़्यादा ताल्लुक नहीं रखते थे, संबंध नहीं बना के रखते थे। जबकि फादर कामिल बुल्के के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं था। सेकंड जो ख प्रश्न दिया गया कि फादर की उपस्थिति लेखक को देवदार की छाया के समान क्यों लगती थी। पाठ के आधार पर हमें सिद्ध करना है कि फादर और लेखक दोनों का जो संबंध था वो काफ़ी ज़्यादा घनिष्ठ था और जो फादर थे वो लेखक का मार्ग प्रदर्शन करते थे। मार्गदर्शन कैसे करते थे, उनके व्यक्तिगत जो व्यक्तिगत जीवन था उसमें भी और उनका जो सार्वजनिक जीवन था, साहित्य था, उसमें भी वो उनका पथ प्रदर्शक के तौर पर कार्य करते थे। और उन्हें ऐसा महसूस होता था, लेखक को ऐसा महसूस होता था कि जैसे कोई अपना, कोई बड़ा है वो उनके साथ खड़ा है। जब भी समस्या होती थी, जब भी कठिनाइयाँ आती थी, जब भी परेशानियाँ आती थी, तो लेखक को लगता था कि कोई बड़ा है जो उनके साथ खड़ा है। इसलिए उन्होंने उनकी तुलना देवदार की छाया की तरह की है कि जैसे देवदार वृक्ष की छाया होती है उसमें शीतलता मिलती है, सुकून मिलता है, एक अपनापन सा मिलता है, शांति मिलती है। वैसा ही कुछ जो सुकून, अपनापन, शीतलता, शांति, वो सब कुछ फादर के सानिध्य में लेखक को महसूस होती थी। उसके बाद गए जो पार्ट दिया गया, क्या सनक सकारात्मक हो सकती है? सकारात्मक सनक की जीवन में क्या भूमिका हो सकती है? सटीक उदाहरणों द्वारा अपने विचार प्रकट कीजिए। सनक किसी भी चीज़ की हो सकती है। सनक का मतलब कि जो हमें कर गुजरना है, तो ये सकारात्मक भी हो सकती है। जैसे किसी को सनक है कि मुझे आईएएस बनना है, किसी को सनक है कि गेम्स में मुझे बहुत आगे तक जाना है, मुझे कॉमनवेल्थ में या फिर मुझे जो नेशनल गेम्स है वहाँ पे मेडल लेकर के आना है, तो ये सकारात्मक हो सकती है। जो सकारात्मक सनक है वो हमें आगे बढ़ने के लिए एक तरीके से मोटिवेशन, प्रेरणा देती है और हम उस जोश में बहुत आगे तक जा सकते हैं, अपनी बाधाओं को दूर कर सकते हैं। तो सनक भी सकारात्मक हो सकती है।
घ दिया गया लखनवी अंदाज शीर्षक की सार्थकता तर्क सहित सिद्ध कीजिए कि लखनवी अंदाज के शीर्षक की, टाइटल की हमें बात करनी है। शीर्षक की अगर बात करें तो लखनवी अंदाज में बात की गई है एक नवाब की जो कि लखनऊ के हैं। ओके, तो उस हिसाब से या फिर जो तहजीब की जिसकी बात की गई वो भी लखनवी अंदाज है, तो इसलिए ये शीर्षक है वो सार्थक है, मतलब उचित प्रतीत होता है कि उसमें लखनवी तहजीब, लखनवी संस्कृति और लखनवी नवाब की बात की गई है, इसलिए लखनवी अंदाज शीर्षक है वो उपयुक्त है। तो ये रहेगा हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें फोर क्वेश्चन रहेंगे हमारे और वो टू मार्कर के रहेंगे। अब इसको कितने टाइम में करना है कि इन क्वेश्चंस को हमें कोशिश करनी है कि फर्स्ट ट्वेंटी फाइव मिनट्स में ये हो जाए। ओके, फर्स्ट ट्वेंटी फाइव मिनट्स में। ओके, उसके बाद सेकंड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, दूसरा हमारा प्रश्न रहेगा, जो क्वेश्चन दिया गया यहाँ पे हमें किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। क्लियर, कोई तीन कितने दिए गए हमें आगे देखिए, यहाँ पे हमें ऑप्शंस दिए गए चार हैं और हमें करने कोई तीन, तो ये भी आपके टू मार्कर रहेंगे। टोटल ये सिक्स Marks का रहेगा। ये जो सेकंड क्वेश्चन है हमारा, इसमें पहला उत्साह कविता के शीर्षक की सार्थकता तर्क सहित स्पष्ट कीजिए कि उत्साह कविता में उत्साहवर्धन की बात की गई, समाज को एक तरीके से उत्साह दिया जा रहा है, प्रोत्साहित किया जा रहा है, मोटिवेट किया जा रहा है कुछ कर गुजरने के लिए, समाज में बदलाव के लिए, इसलिए इस कविता का शीर्षक है वो उपयुक्त प्रतीत होता है। ओके, तो इसको हमें एक्सप्लेन करना है। उसके बाद इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता में फागुन के प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया गया उसे अपने शब्दों में व्यक्त कीजिए। तो हमें ये बताना है कि फागुन के प्राकृतिक सौंदर्य की बात की गई है तो वो कविता है कौन सी है और उसमें क्या कुछ दिखाया गया है वो सब कुछ हमें यहाँ पर बताना है। क्लियर, तो ये भी आपका टू मार्कर रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो हमें क्वेश्चन दिया गया कि इस सत्र में पढ़ी गई किस कविता में कोरी भावुकता न होकर जीवन में संचित किए गए अनुभवों की अनिवार्य सीख भी है, ये हमें बताना है। और कविता के नाम के साथ साथ इस कथन की पुष्टि के लिए उपयुक्त तर्क भी देने हैं कि हमें बताना है कि बेटी होना पर बेटी जैसी दिखाई मत देना। ओके, लड़की होना लेकिन लड़की जैसी दिखाई मत देना, तो किस कविता में बात की गई ऐसी, कहाँ पर सीख की बात की है, तो वो सब कुछ हमें यहाँ पर एक्सप्लेन करना है। उसके बाद जो फोर्थ रहेगा, इस सत्र में पढ़ेगी किस कविता की अंतिम पंक्ति आपको प्रभावित करती है, क्यों, तर्क सहित स्पष्ट कीजिए। जो कविता की लास्ट पंक्तियाँ ज़्यादा अच्छी लगी वो हमें बताना है। जैसे ये पंक्तियाँ मुझे बहुत अच्छी लगी कि लड़की होना लेकिन लड़की जैसी दिखाई मत देना, बहुत कुछ सीखा इसमें, बहुत सारी सीख छिपी हो इसमें, तो जो भी पंक्तियाँ अच्छी लगी वो हमें एक्सप्लेन करना है। तो इस टाइप के क्वेश्चन रहेंगे। फोर है, एनी थ्री करने, सिक्स Marks का ये क्वेश्चन रहेगा। और इसको कितने मिनट्स में करना है कि हमें लगभग कोशिश करनी है कि फोर्टी फाइव मिनट्स तक हमारे ये फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन हो जाने चाहिए। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा थर्ड क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन की अगर बात करें तो ये आपका यहाँ पर हमें थ्री क्वेश्चन दिए गए, हमें एनी टू के आंसर देने हैं। क्लियर, यानी कि ये लिटरेचर जो हमारा पार्ट है उसका लास्ट क्वेश्चन रहेगा। तो हमें यहाँ पर एनी टू क्वेश्चन है उनके आंसर देने और ये थ्री मार्कर क्वेश्चन रहेंगे। जैसे माता का अंचल पाठ में वर्णित बचपन और आज के बचपन में क्या अंतर है ये हमें स्पष्ट करना है। दोनों के जीवन मूल्यों में क्या प्रभाव पड़ा है ये हमें बताना है। पहले और अब में क्या क्या बदलाव आए हैं बचपन में भी, और जो हमारी मॉरल वैल्यूज़ है उसमें क्या बदलाव आए हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर एक्सप्लेन करनी है। पहले का जो चीज़ें थी, जैसे बीच वाली जो पीढ़ी है, आपके फादर की जो पीढ़ी है, वो कौन सी पीढ़ी थी? वो पीढ़ी एक अलग पीढ़ी थी जो अपने पिता की सुनते थे, ओके, और वही वो पीढ़ी है जो आजकल अपने बच्चे की सुनते हैं। तो बहुत फ़र्क आया कि पहले पिता थे वो कहते थे बच्चे सुनते थे, आजकल बच्चे कहते हैं पिता सुनते हैं। मूल्य भी बदल गए हैं, हमारी नैतिकता में बदलाव आया, तो वो यहाँ पर हमें एक्सप्लेन करना है। उसके बाद जॉर्ज पंचम की नाक पाठ में निहित व्यंग्य को स्पष्ट करते हुए बताइए कि मानसिक पराधीनता से मुक्ति पाना क्यों आवश्यक है। इसमें बात की गई कि अंग्रेज चले गए लेकिन फिर भी हमारी जो मेंटलिटी है वो चेंज नहीं हुई। तो यहाँ पर हमें वो एक्सप्लेन करना है आसपास के एग्जाम्पल देकर के कि अब भी हम दिखावे में विश्वास रखते हैं। जैसे शादी में जो खर्चा किया जाता है किस लिए किया जाता है, बहुत सारा खर्चा दिखावे के लिए किया जाता है। या फिर कई बार बच्चों को, छोटे बच्चे होते हैं, एटीन ईयर से पहले ही उनको बुलेट दिलवा दिया, ये किसके लिए? दिखावे के लिए। कहीं ना कहीं वो दिखावा ज़रूर होता है। तो हमें बताना है कि मानसिक पराधीनता है उससे मुक्ति पाना मन की शांति के लिए, मन की शांति के साथ साथ परिवार की नैतिकता के लिए, परिवार के आपसी प्यार के लिए, सामाजिक जो प्यार है, एकता है, उसके लिए ज़रूरी है। उसके बाद गए दिए गए नदी, फूलों, वादियों और झरनों के स्वर्गिक सौंदर्य के बीच किन दृश्यों ने लेखिका के हृदय को झकझोर दिया। साना साने हाथ जोड़ी पाठ के आधार पर आपको बताना है कि लेखिका को क्या क्या अच्छा लगा था गंगटोक में, सिक्किम में। क्लियर? तो एनी टू आपको यहाँ पर करने हैं। उसके बाद ये अगर पार्ट करें तो ये टोटल हो गया हमारा ट्वेंटी Marks का। पहले वन आवर में, पहले सिक्सटी मिनट्स में हमारा ये पार्ट हो जाना चाहिए, तीनों क्वेश्चंस। क्लियर? तो ये हमें सेट करके रखना कि अगर ये हमारे फर्स्ट वन आवर में नहीं हो रहे, इट मीन्स दैट हम स्लो लिख रहे हैं, हमें थोड़ा सा अपनी स्पीड को बढ़ाना होगा। क्लियर? तो ये हमें ध्यान में रखना है। और एक और चीज़ करनी है कि आपको जो रीडिंग टाइम मिलेगा, रीडिंग टाइम में क्या करना है कि इन क्वेश्चंस में से जो क्वेश्चंस आपको अच्छे से आते हैं, जिन क्वेश्चंस को आप करना चाहते हो, उनको आप मार्क कर लोगे। ओके, क्योंकि कंफ्यूज नहीं होना है। अदरवाइज क्या होता है कि हमने राइट करना स्टार्ट कर दिया, उसके बाद हमने लिखा, दो लाइनें लिखी, उसके बाद लगा कि नहीं भाई ये नहीं करना, मुझे तो सेकंड वाला करना है, उसके बाद उसको हम क्रॉस लगाते रहते हैं। एक तो वो फिर थोड़ा सा अनटाइडी सा हो जाता है, Marks डिडक्ट होंगे, दूसरा हमने टाइम वेस्टेज कर दिया। तो ये हमें पहले जो रीडिंग टाइम मिलेगा उसी में ही डिसाइड कर लेना है कि हमें कौन से क्वेश्चंस करने हैं और कौन से नहीं करने हैं। जब हमने डिसाइड कर लिया तो हम उसी क्वेश्चंस को अच्छे से अच्छा लिखने की कोशिश करेंगे, कहीं अटकते हैं तो थोड़ा सा सोचेंगे। क्लियर?
उसके बाद खंड ख यानी कि पार्ट बी जो रहेगा ये भी आपका ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा, क्रिएटिव राइटिंग स्किल का रहेगी आपका पार्ट। यहाँ पे अनुच्छेद दिए गए हमें और जो दिए गए अनुच्छेद उनमें से किसी एक विषय पर संकेत बिंदुओं के आधार पर लगभग 150 शब्दों में अनुच्छेद लिखना है। जैसे कोरोना काल और ऑनलाइन पढ़ाई, तो इसमें हमें संकेत बिंदु दिए गए तो इसके ऊपर हमें लिखना है। मानव और प्राकृतिक आपदाएं, संकेत बिंदु दिए गए कि प्रकृति और मानव का नाता क्या है, मानव द्वारा कैसे हम प्रकृति का दोहन कर रहे हैं, इसके कारण या प्रभाव क्या है, और प्रकृति के रौद्र रूप के लिए दोषी कौन है, निष्कर्ष क्या है, क्या किया जा सकता है। तो हमें अनुच्छेद लिखना है। ओके, तो अनुच्छेद कौन से इंपॉर्टेंट रहेंगे इस बार के बोर्ड एग्जाम के लिए, तो वो ऑलरेडी मैं एक वीडियो पब्लिश कर चुका हूँ कि इस पीरियड में कुछ करंट के टॉपिक है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्हीं से रिलेटेड अनुच्छेद पूछे जा सकते हैं, तो वो आप ज़रूर देखिएगा, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा क्लास टेंथ नाइन टेंथ की हिंदी में। उसके बाद सड़क सुरक्षा दिए गए, जीवन रक्षा, तो इसमें भी हमें कुछ हिंट दिए गए हैं, तो उन पर बेस्ड जो भी आपको लगे कि जो टॉपिक जिसको आप बेटर तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो उसके ऊपर आपको एक अनुच्छेद लिखना। तो यहाँ देखिए आपको थ्री ऑप्शन मिलेंगे, तो नीड नॉट टू वरी, ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी। एक टॉपिक ऐसा होगा जिसके ऊपर आप बहुत कुछ अच्छे से लिख पाओगे। क्लियर? तो वर्ड लिमिट का हमें ध्यान रखना है, बहुत लेंथ ही नहीं खींचना है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो हमारा पार्ट रहेगा, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा कि आपकी चचेरी दीदी कॉलेज में दाखिला लेना चाहती है, ठीक, किंतु आपके चाचा जी आगे की पढ़ाई न करवाकर उनकी शादी करवाना चाहते हैं। इस बारे में अपने चाचा जी को समझाते हुए 120 शब्दों में हमें एक पत्र लिखना है। ओके, कौन सा हो गया? अनौपचारिक पत्र हो गया। या फिर आपके क्षेत्र में राशन की दुकान पर जो संचालक है वो गरीबों के लिए आए अनाज की कालाबाजारी करता है, कुछ कहने पर उन्हें धमकाता है, इसकी शिकायत हेतु 120 शब्दों में जिलाधिकारी को पत्र लिखना है, डीसी को पत्र लिखना है। तो ये आप भी आपका फाइव मार्क्स का रहेगा। तो औपचारिक और अनौपचारिक पत्रों दोनों की हम बात कर चुके हैं, तो वो आपको लिखना है, जो भी बेटर लगे वो आप लिख सकते हो, जो आप अच्छे से कर पाओ। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, सिक्स्थ क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे पार्ट क दिया गया और पार्ट ख दिया गया। तो पार्ट क में हमें दिया गया कि आपको अपना फ्लैट किराए पर देना है। ओके, इसके लिए पचास शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार करना है, यानी कि विज्ञापन आप तैयार करोगे, टू पॉइंट फाइव मार्क्स का रहेगा। आपकी दीदी ने, दीदी ने संगीत कला केंद्र खोला है और इसके प्रचार प्रसार के लिए पचास शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। तो ये विज्ञापन लेखन का आपका रहेगा, तो ईजी आप ईजिली आप तैयार कर पाओगे। तो क्योंकि ईजी लैंग्वेज में हमें तैयार करना है, शॉर्ट रखना है, वर्ड्स ज़्यादा यूज़ नहीं करने, अट्रैक्टिव होना चाहिए, तो ये आपको करना होगा सिक्स्थ में। हालांकि यहाँ पर भी आपको इंटरनल चॉइसेस मिलने वाली है। उसके बाद सामाजिक संस्था सवेरा के नशा मुक्ति जागरूकता अभियान के लिए लगभग 50 शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। 2.5 Marks का रहेगा ये भी। बहुत कम कीमत में स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनी के लिए 50 शब्दों में एक आकर्षक विज्ञापन तैयार कीजिए। यानी कि आपको विज्ञापन के दो क्वेश्चन मिल रहे हैं, 2.5 प्लस 2.5 के, तो टोटल हो गए हमारे यहाँ पर 15 Marks इस टॉपिक के जो रचनात्मक लेखन किए। उसके बाद सेवन्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा। सेवन्थ क्वेश्चन में क्या है, अगेन हमें रचनात्मक लेखन का टॉपिक दिया गया। यहाँ पर हमें शुभकामना संदेश लिखने हैं, दो लिखने होंगे, पहले में भी इंटरनल चॉइस मिलेगी और सेकंड में भी। राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा एनटीएससी में पहला स्थान प्राप्त करने पर अपने मित्र को लगभग 40 शब्दों में शुभकामना संदेश आपको लिखना है। या फिर साहसिक कार्य के लिए बाल वीरता पुरस्कार से सम्मानित होने वाले अपने मित्र को लगभग 40 शब्दों में बधाई संदेश आपको लिखना है। ओके, दूसरा दिया गया कि केरल के निवासी अपने मित्र को ओणम के अवसर पर लगभग 40 शब्दों में एक बधाई संदेश लिखिए। या फिर भैया, आपके भैया और भाभी की पहली वैवाहिक वर्षगांठ पर लगभग 40 शब्दों में एक शुभकामना संदेश लिखिए। तो इनकी जो बेसिक टॉपिक है आपके रचनात्मक लेखन की, हमने वर्कशीट में बहुत डिस्कस किया है कि कई सारे पॉइंट्स को हमें ध्यान में रखना कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो अगर हम बेसिक फॉर्मेट को ध्यान में रखेंगे तो ईजिली कर पाएंगे। ओके, बहुत मुश्किल नहीं है क्योंकि वर्ड लिमिट कम है, तो हमारे पास वो वर्ड लिमिट का या ऐसा कोई इश्यू नहीं रहेगा, बस फॉर्मेट को हमें फॉलो करना है। तो इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो भी दे दूंगा कि ये टॉपिक आपको करने कैसे है, वो आपको थोड़ी देर में मिल जाएगा। क्लियर? तो ये रहेगा आपके एग्जाम का पैटर्न। तो हमें ध्यान क्या रखना है टाइम मैनेजमेंट में कि आपका पहले एक घंटे में, पहले 25 मिनट में पहला क्वेश्चन हो जाना चाहिए। नेक्स्ट जो आपका टाइम रहेगा उसमें से आपका 45 मिनट्स तक सेकंड क्वेश्चन हो जाना चाहिए। पहले एक घंटे में आपका पार्ट ए हो जाना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें, हमारा जो फोर्थ क्वेश्चन है वो क्योंकि 5 Marks का है तो वो हमारा हो जाना चाहिए 1 घंटे 15 मिनट तक। सिक्स जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रहेगा, जो फिफ्थ क्वेश्चन है, वो हमारा 1 घंटे 30 मिनट तक हो जाना चाहिए। तो वो हमें एक टाइम भी माइंड में लेकर के चलना कि इस टाइम तक हमारे ये टॉपिक कवर हो जाना चाहिए। ओके, क्योंकि ये गड़बड़ होने के चांसेस हिंदी में थोड़े से ज़्यादा रहेंगे, जैसा कि मैथ्स या इंग्लिश के साथ था। तो ये था आपका Sample Question Paper और इनके जो रचनात्मक लेखन के टॉपिक की बात है तो वो हम अलग से आपके साथ डिस्कस करेंगे और chapter wise most important questions कौन से रहेंगे तो उसकी भी मैं कोशिश करूँगी कि आपको सेपरेट अलग से एक वीडियो दे दी जाए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, आप मुझे टेलीग्राम के ऊपर ज्वाइन कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए और आपकी स्क्रीन के ऊपर भी विजिबल है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.